Hello friends, welcome to another video. Hope you all are doing good. तो अभी शाम के पाँच बज रहे हैं, तो मैं शाम को बस थोड़ा मोड़ा काम करती हूँ। यहाँ मेरे कुछ कपड़े थे जो मैंने सुखाए थे, वो सूख चुके हैं, तो इसे अभी समेट कर अच्छे से रख दूँगी। और यहाँ आप कोको को देख सकते हो, वो खाना खा रही है। मैं जहाँ रहती हूँ कोको हमेशा वहीं पर रहती है। अगर मैं बाथरूम भी जाऊँगी तो भी वो मेरे पीछे पीछे आ जाती है। तो चलिए सफाई कर लेते हैं। यहाँ पर शाम को कोको के पापा इधर सोते हैं दिन में, क्योंकि उनको ज़्यादा गर्मी लगती है तो वो ज़मीन पे ज़्यादा सोते हैं, तो इसीलिए उनका जो बेड है वो मैं ठीक कर देती हूँ। और यहाँ शाम के कुछ बर्तन थे, मैं उसे धो देती हूँ अच्छे से। उसके बाद आज मौसम थोड़ा ठीक किया तो मैं सोच रही हूँ कि आज कोको को छत ले जाऊँगी थोड़ा घुमाने। काफ़ी दिन हो गए वो छत पे नहीं गया है। और हाँ फ्रेंड्स, एक बात और, मैं हमेशा कोको को खा रही है, जा रही है ऐसे बोलती हूँ, बट एक्चुअली कोको जो है वो मेल रैबिट है। मेरी एक पहले रैबिट थी वो फीमेल थी, तो इसीलिए मेरे मुंह से बार बार निकल जाता है जा रही है आ रही है, but no, she he is male. And चलिए मैं भी यहाँ थोड़ा फ्रेश हो जाती हूँ और थोड़ा सा झाड़ू लगा लेंगे और पोछा भी लगा लेंगे, क्योंकि कोको हमेशा सूसू करते रहती है, तो इसीलिए मुझे दो टाइम पोछा लगाना पड़ता है कोको की वजह से। तो आप देख सकते हो कोको कितना ही ज़्यादा गंदा करती है रूम। फिर भी मुझे अच्छा लगता है, अगर कोको घर पे ना रहे तो घर बहुत सूना सूना लगता है, इसीलिए मैं इसे नहीं कहीं भेजती हूँ। बहुत लोग मुझे बोलते हैं कि रूम इतना गंदा करती है करता है तो तुम इसे दे दो किसी को या फिर गांव में रख दो, बट नहीं, मुझे अच्छा लगता है कोको के साथ मेरा टाइम भी पास हो जाता है और मुझे बोरिंग भी नहीं लगता, क्योंकि कोको के पापा ज़्यादा घर पे नहीं रहते, वो हमेशा काम की वजह से बाहर रहते हैं, तो कोको के साथ मेरा टाइम अच्छे से स्पेंड हो जाता है, इसीलिए मैं कोको को कहीं भी नहीं भेजती हूँ। और कोको भी I think अब मेरे बगैर नहीं रह पाएगी, क्योंकि मैं जहाँ जाती हूँ कोको वहाँ चली आती है। देखिए मैं बाहर गई थी, कोको भी बाहर मुझे ढूंढते ढूंढते चली गई। तो मैं यहाँ पर पोछा लगा लूँगी अच्छे से और फ्रेश हो जाऊँगी, रेडी होकर हम चलेंगे छत पे। तो अभी हम आ चुके हैं छत पे, आप देख सकते हो वेदर थोड़ा ठीक है, मतलब बारिश नहीं हो रही है, फिर भी मौसम थोड़ा सा बादल काला किया हुआ है। I think रात को बारिश हो सकती है। तो फिर भी मैं कोको को यहाँ घुमाने लेकर आई हूँ, थोड़ा उसका भी मन अच्छा हो जाएगा। काफ़ी दिनों से वो रूम के अंदर है तो उसको रूम के अंदर अच्छा नहीं लगता। वैसे भी रूम का दरवाज़ा हम हमेशा खोल के रखते हैं ताकि जो कॉरिडोर है वहाँ पर कोको आराम से घूम फिर सके। वो कॉरिडोर में ही घूमती है, कभी भी किसी के रूम पे नहीं जाते जाता है। मैं बार बार जाती हूँ जाती हूँ बोल रही हूँ, मुझे चेरी की याद आ रही है।
तो जाता है और यहाँ देख सकते हैं छत का, छत थोड़ा सा टूट गया है नीचे, ऐसे पानी के वजह से शायद यहाँ पर खड्डे हो गए। तो कोको बार बार वहीं पर जा रही क्योंकि रैबिट्स को जो है वो डिगिंग करना बहुत अच्छा लगता है। तो कोको हमेशा डिगिंग करना प्रेफर करता है। आप देख सकते हो कैसे वो डिग कर रहा है। बट ये कोको ने नहीं किया है सारा, वरना आप बोलोगे कि कोको छत पे जाके छत ख़राब कर दिया है। कोको ने नहीं किया है, बारिश की वजह से ऐसा हो गया है। ये काफ़ी पुराना बिल्डिंग है। तो यहाँ पर वो अभी जाके मैंने इसे देखा कि वो डिग कर रहा है। I don't know cocoa के पापा लाते होंगे तो वो डिगिंग करता होगा, मैंने नहीं देखा, बट मैंने आज पहली बार देखा कि कोको यहाँ पे डिग भी करता है। तुम देख सकते हो कितना ही इंजॉय कर रहा है वो। और उसको खुले आसमान में छत पे बहुत अच्छा लगता है। हम कभी-कभी अगर बाहर ग्राउंड पे भी जाते हैं तो इसे ले जाते हैं, बट बहुत केयरफुली लेके जाते हैं। तो अभी हम और कोको छत से आ चुके हैं और मैं यहाँ पर बनाऊंगी अपनी रोटी, क्योंकि शाम को मैं रोटी खाना पसंद करती हूँ। मुझे चावल दो टाइम बिल्कुल भी पसंद नहीं है। पूरे दिन में अगर एक टाइम चावल मिल गया तो मेरे लिए काफ़ी है। और ये छोटा सा क्लिप है जो मैं आपको दिखाना चाहती थी, ये नेक्स्ट डे का है I think. तो देखिए कोको शाम के टाइम ऐसे खेलते रहता है मेरे साथ, मैं जहाँ रहती हूँ वहीं पर रहता है। तो होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। Till then bye bye, see you soon.